तो चलिए आइए स्टार्ट करते हैं हम। बहुत सिंपल, देखो सैलरी वाले क्वेश्चन को करने में ना टाइम लग रहा था, प्रोविजन याद है फिर भी कम से कम दस मिनट ले रहे थे। हाउस प्रॉपर्टी के क्वेश्चन को करने में प्रोविजन कम थे, लेकिन उसमें भी मैं बोलूंगा टाइम लग रहा था। capital gain के अंदर भी प्रोविजन होगा, लेकिन सिर्फ दो लाइन के अंदर आंसर निकलता है इसका, सिर्फ दो लाइन में। सर दो लाइन में कैसे? कैपिटल का मतलब यहां पे, कैपिटल का मतलब इस चैप्टर में देखो हर जगह कैपिटल का मतलब होता है अलग अलग, इस चैप्टर में income tax में बोला जाता है बच्चों कैपिटल का मतलब है यहां पे फिक्स एसेट से। कैपिटल का मतलब क्या है यहां पे? नॉर्मली फिक्स एसेट से। और ज्यादा से ज्यादा हमारे सवाल में यूज होने वाला है लैंड एंड बिल्डिंग, ठीक है। और मैं सिंपल सी बात करूं, कैपिटल को फिक्स एसेट्स बोलूं ना तो थोड़ा सा कहना गलत होगा मेरे हिसाब से। मैं इसको कैपिटल का मतलब दैट इज एसेट्स बस, यानी। और गेन का मतलब होता है सर प्रॉफिट। आपको ग्यारहवीं क्लास में पढ़ाया जाता है ये गेन, लेकिन उस टाइम पे इतनी बातें समझ में नहीं आती सर गेन का मतलब क्या है। ग्यारहवीं क्लास के अंदर बताया जाता है, एग्जाम में क्वेश्चन भी आता है प्रॉफिट और गेन में डिफरेंस या प्रॉफिट और गेन को एक्सप्लेन करिए। देखिए एक होता है day to day business, regular business. सब्जी वाला है, डेली आलू प्याज ला रहा है, आलू प्याज बेच रहा है, दस का आलू ला रहा है, बालक बारह रुपए का बेच रहा है, तो दो रुपए कमा रहा है। ये जो दो रुपए की कमाई है ये रेगुलर है, रोज कमाएगा वो। तो जो रेगुलर इनकम होता है उससे जो कमाते हैं, यानी बिजनेस एक्टिविटी के इनकम से कमाते हैं, उसको हम बोलते हैं गेन, सॉरी प्रॉफिट। उसको क्या बोलते हैं हम? प्रॉफिट। और ऐसा इनकम जो कि हमारा डेली बेसिस पे नहीं है, कभी कभी हो जाता है, उसको बोला जाता है हमारा गेन। बस ये फर्क है। तो सर बिजनेस के अंदर एसेट्स हर रोज नहीं बेचा जाता, यानी अपने पर्सनल लाइफ में भी कोई एसेट्स डेली नहीं बेचा जाता। मकान खरीदा दस पंद्रह साल, कई तो सौ साल भी बेच रहे हैं, बहुत बहुत बात बेचते हैं। तो वो तो बोला गया एसेट्स को, एसेट्स पे प्रॉफिट। सर एसेट्स पे प्रॉफिट कब होगा हमारा? सिंपल सी बात है, एसेट्स पे प्रॉफिट कैसे होगा? मान लेते हैं कि मैंने एक बिल्डिंग, फॉर एग्जांपल मैं ले लेता हूं, एग्जाम्पल मैंने एक बिल्डिंग बिल्डिंग खरीदा था मैंने, मान लेते हैं पचास लाख का, इसको मैंने सोल्ड कर दिया, सोल्ड कर दिया मान लेते हैं मैंने साठ लाख रुपए का। तो मैं एक सवाल आपसे पूछूं ना तो लगेगा ये क्या सवाल है कि बताओ इस बिल्डिंग पे मेरा प्रॉफिट कितना हुआ, दस लाख रुपए का प्रॉफिट, दस लाख रुपए का। इसी को मैं प्रॉफिट ना बोल के मैं क्या कर दूंगा, गेन। कितने का? और इसी को गेन ना बोल के मैं बोल दूंगा कौन सा गेन है, यानी एसेट्स के ऊपर हुआ जो प्रॉफिट है उसे बोला गया capital gain. तो सर हमारा सवाल कितना भी बड़ा हो, निकालना capital gain है, तो क्या करेंगे, जितने का एसेट्स खरीदा और जितने का बेच दिया दोनों का डिफरेंस। यानी यहां पे देखा जाए तो वैसे तो माइनस में आंसर आ जाएगा, एक्चुअल क्या होना चाहिए हमारा, सेल्स माइनस परचेज, तो पॉजिटिव में आएगा ना सेल्स, वो तो आपको मैंने बस ओवरव्यू दिया है। तो capital gain यही चैप्टर है और इसी के प्रोविजन को पढ़ना है। लेकिन इसके अंदर सबसे ज्यादा जो टैक्स चोरी होता है ना यहीं पे होता है। इसके अंदर capital gain के अंदर अगर मैं सिंपल सी बात करूं तो capital gain के अंदर जो टैक्स लगता है ना, एक मैं एग्जांपल ले रहा हूं, अलग अलग रेट है, सीधा बीस परसेंट लगता है। आप एक रुपए का भी पैसा कमाओगे तो बीस परसेंट लगेगा आपका। यानी हर जगह पे स्लैब रेट चलता है ना वो कि पांच लाख रुपए, ढाई लाख रुपए तक जीरो, ढाई से पांच, यहाँ पे कोई स्लैब रेट नहीं है सर, यहाँ पे बीस परसेंट टैक्सेबल हो जाता है capital gain, ठीक है ना। और यहाँ पे कमाई भी मोटी होती है क्योंकि घर खरीदा, अगर मैं बोलूँ आज से बीस साल पहले आपने घर खरीदा होगा शायद दस हजार रुपए का, और आज की डेट पे उसकी पचास लाख रुपए कीमत है, ऐसा पॉसिबल है या नहीं है? हो सकता है। तो यहाँ पे प्रॉफिट कितना तगड़ा आ गया। अब एक लाख का चीज पचास में बेच रहे हो तो प्रॉफिट कितना आ गया, उनचास लाख। अब उनचास लाख के ऊपर सीधा आपको बीस परसेंट का टैक्स देना है, प्लस में हायर एजुकेशन सेस वगैरह, ठीक है ना। तो चैप्टर का पहले थीम समझो कि हम इसमें सीखने वाले हैं कि किसी भी एसेट्स को बेचा जाए तो उससे जो प्रॉफिट अराइज होगा that is chargeable under the head of capital gain. लेकिन अब सबसे बड़ी समस्या, सबसे बड़ी प्रॉब्लम आ जाती है, सर एसेट्स की बात आपने करी है तो क्या कैश हमारा एसेट्स है? है क्या इसको बेच सकते हैं? आप बोल रहे हो एसेट्स बेचो, सर क्या डेटर को बेचा जा सकता है? तो अब हमें समझना होगा कि कौन से ऐसे स्पेसिफिक एसेट्स है जिसको बेचने पे capital gain लगेगा। जैसे मैं बा, बात करता हूं, अब कोई भी हो, चाहे बिजनेसमैन हो चाहे नॉर्मल पर्सन हो, ऐसा क्या एसेट्स बेचे, उसे किसको हम एसेट्स मानेंगे किसको नहीं मानेंगे। आपका मोबाइल फोन भी एक एसेट्स है, उसको बेच सकते हो। हो सकता है दस हजार का मोबाइल फोन आपने बारह हजार रुपए में बेच दिया, यहां भी तो प्रॉफिट कमाया, क्या इस पे capital gain लगेगा? तो बोला, लॉ ने बोला कि अगर ये आपका कैपिटल एसेट्स है तो capital gain लगेगा।
इसका मतलब सर यानी पहले हमें ये डेफिनेशन क्लियर करना होगा कि what is the capital assets. अगर लॉ कहता है कि भैया ये मोबाइल फोन कैपिटल एसेट्स का पार्ट ही नहीं है, तो आप उसे बेच रहे हो तो क्या उसके ऊपर अराइज होगा कैपिटल गेन? तो हम समझेंगे सबसे पहले इस सेक्शन में हमारा यहाँ पे सेक्शन जो चार्जेबल होता है वो सेक्शन 45 से स्टार्ट हो जाता है चार्जेबिलिटी का। जैसे वहाँ पे हर किसी का ना एक सेक्शन होता है चार्जेबिलिटी का, यहाँ पे 45 से स्टार्ट हो जाता है। तो हम ना पहले डेफिनेशन देखेंगे, डेफिनेशन के बाद एक एक डेफिनेशन को, जैसे वहाँ पे भी आप याद करो इनकम फ्रॉम हाउस प्रॉपर्टी में, इनकम फ्रॉम हाउस प्रॉपर्टी के अंदर आपने अगर सेक्शन 22 के एक एक लाइन को क्लियर कर लिया हो तो चैप्टर खत्म हो जाता है। कहता है कि हाउस प्रॉपर्टी के अंदर चार्जेबल नेट एनुअल वैल्यू के ऊपर होगा आफ्टर डिडक्शन 24, और उसके बाद आपका सारे बातें उसी में लिखा हुआ है। ऐसे इसका सेक्शन देखेंगे फिर हमें एक एक बात क्लियर हो जाएगा। एक बार शेड्यूल दोबारा बता देना प्लीज, मैं लास्ट में एक बार फिर से एक्सप्लेन कर दूँगा, चैप्टर जैसे ही होगा मैं दोबारा बता दूँगा, ठीक है। आ, काफी बच्चे पूछ रहे हैं तो मैं सिंपल सी बात है, कल मॉर्निंग में हाउस प्रॉपर्टी का डाउट लूँगा 11:30, मैं दोबारा बता दूँगा आपको। चलिए आगे हम बात करते हैं सर किसका, चार्जेबिलिटी का। आपके सामने चार्जेबिलिटी है, और एक चीज ध्यान रखना, ये जो सेक्शन है ये लॉ के अंदर लिखा हुआ है, दुनिया के किसी भी किताब में उठा लो बातें यही लिखी होगी, इसके अलावा कुछ नहीं लिख सकते क्योंकि लॉ को हम चेंज नहीं कर सकते। हाँ थोड़े आसान लैंग्वेज में, लेकिन ये मैक्सिमम बेसिस ऑफ चार्जेस समझते हैं क्या कहता है। कहता है एनी, ध्यान देना यहां, एनी प्रॉफिट और gain arising from transfer. Sir any profit और gain arising from transfer, sir what transfer, किस ट्रांसफर की बात चल रही है? मैं अंडरलाइन भी कर रहा हूं सर, ये ट्रांसफर के कोई भी प्रॉफिट, कोई भी प्रॉफिट का मतलब सर बोलने का मतलब क्या है इस डेफिनेशन के अंदर प्रॉफिट से? प्रॉफिट का मतलब है आपने 10 लाख रुपए का सामान आपने 12 लाख रुपए में बेच दिया, ये आपने परचेज किया था और आपने बेचा 12 लाख रुपए का, तो ये क्या हो गया आपका सेल्स। देन आपका जो 2 लाख है, भाई बोलता है कि आप इसे गेन कहिए, आप इसे प्रॉफिट कहिए, वो आपकी इच्छा है। कहता है कोई भी प्रॉफिट हो या फिर कोई भी गेन हो, अराइज का मतलब होना, क्या इस वाले ट्रांजैक्शन में हमें प्रॉफिट अराइज हुआ है? जी सर 2 लाख रुपए का प्रॉफिट अराइज हुआ है, तो इस 2 लाख को बोल रहे हैं अराइज हुआ हो, लेकिन बेचने के बाद। ट्रांसफर का मतलब सर यहाँ पे है, ट्रांसफर का मतलब है यहाँ पे सोल्ड। बेचना वर्ड, सेल्स वर्ड का इस्तेमाल नहीं होगा लॉ के अंदर। बोलता है कि सेल नहीं करेंगे, यहाँ पे एक शब्द इस्तेमाल करेंगे हम जिसको बोलेंगे ट्रांसफर। तो जब कभी भी ट्रांसफर वर्ड आएगा तो समझ जाना ये किसकी बात कर रहा है, बेचने की। तो बोला गया प्रॉफिट या गेन अराइज हो कहाँ से, ट्रांसफर ऑफ, आगे क्या कहता है सर, किस चीज को, सर सिर्फ कैपिटल एसेट्स को ट्रांसफर करोगे तब आपका अगर कोई प्रॉफिट अराइज होगा तभी आपका capital gain होगा। तो यहाँ पे समझने वाली बात है कौन सी चीजें ट्रांसफर मानेंगे। पिताजी ने अपने बेटे को अपना घर दे दिया, क्या ये बेचा हुआ माना जाएगा या नहीं माना जाएगा? नहीं माना जाएगा, लेकिन घर तो गया, ठीक है ना। तो बहुत सारी चीजें ऐसी चीजें हैं जो कि आपको लगेगा कि ये चीज दी जा रही है, लेकिन एक्चुअल में वो उसको दिया नहीं जाएगा। तो हमें ट्रांसफर को भी अच्छे से समझना है। कैपिटल एसेट्स में बताया भाई कैश भी है, डेटर भी है, बीआर भी है, स्टॉक भी है, तो ये सभी क्या कैपिटल एसेट्स है? नहीं, कैपिटल एसेट्स में आपको समझना होगा कि कौन-कौन से आएँगे पार्ट। कहता है affected in the previous year, ऐसा कुछ भी प्रीवियस ईयर में होता है। सर प्रीवियस ईयर का मतलब क्या होता है? वेरी सिंपल सी बात है, जिस साल के लिए हम टैक्स निकालते हैं ना उस साल को प्रीवियस ईयर कहा जाता है income tax के अंदर, और जिस साल में कैलकुलेट करते हैं उसके लिए असेसमेंट ईयर कहा जाता है। फर्स्ट क्लास जब लिया था तो हमने डिटेल में देखा था, तो कोई दिक्कत नहीं है। अभी आप समझिए सिर्फ प्रीवियस ईयर जब लॉ में यहाँ income tax के अंदर जब प्रीवियस ईयर कहा जाएगा तो इसका मतलब होगा जिस साल हम income tax निकालेंगे उसको बोला जा रहा है प्रीवियस ईयर, सीधी सी बात है, ठीक है। शैल बी चार्जेबल, चार्जेबल का मतलब टैक्स लगेगा, to tax under the head of capital gain, यानी सर capital gain लगने के लिए कुछ कंडीशन है। एक तो प्रॉफिट होना जरूरी है, एक ट्रांसफर होना जरूरी है और एक कैपिटल एसेट्स होना जरूरी है। अगर ये तीनों बातें दिखा तभी capital gain चार्ज हो सकता है। एक तो क्या होना जरूरी है, नंबर वन प्रॉफिट या गेन, सर नंबर टू ट्रांसफर होगा तभी हो सकता है, नंबर तीन क्या ट्रांसफर करोगे, capital gain, और ये कैलकुलेशन कब करोगे, प्रीवियस ईयर के अंदर, और तब capital under the head of house property आएगा। बच्चे पूछ रहे हैं सर लेट ज्वाइन हो रहे हैं और बोल रहे हैं सर ट्रांसफर का मतलब, जी ट्रांसफर का मतलब सोल्ड होता है, सेल्स होता है, और कोई चीज है नहीं इसके अंदर इतनी बड़ी बात। कहता है एंड शैल बी डीम्ड, मान लिया जाएगा income the previous year which is transfer in place such capital gain exempted. बोलता है भैया जब capital gain होता है ना तो ऐसा नहीं है कि आपने दस दो लाख रुपए आपकी कमाई हो गई, सरकार ने कुछ जगह पे फिर से आपको बेनिफिट दिया है कि दो लाख की कमाई हुई, आपने बोला सर मेरे साथ देखो क्या दिक्कत हुई और कैसा रहा। दिक्कत ये हुआ कि मैं जो हूं वो एक ऐसे जगह पे रह रहा था जो इस साइड भी मेरे घर के पड़ोस में भी वो ऐसे इंसान रह रहे थे जो डेली लड़ाई झगड़ा करता है, इस साइड भी जो था डेली लड़ाई झगड़ा, तो मेरे पास एक ही ऑप्शन बचता कि यहाँ से बेच के निकलो। मानता हूं कि बहुत पहले की जमीन थी, लेकिन कुछ लोग आसपास बस गए, तो बहुत लोग ऐसा करते हैं ना कि भाई बच्चे की सिक्योरिटी के लिए थोड़ा एनवायरनमेंट चेंज हो जाए तो बेच के निकल जाते हैं। तो उन्होंने क्या करा, उस घर को वहां से बेचा। तो ऑब्वियस सी बात है भैया दस का खरीदा होगा तो बीस पच्चीस का बेच दिया उसने, यहाँ फायदा हुआ। और फिर से उसने एक नया घर एक अच्छे से लोकेलिटी में ले लिया। उसका पर्पस ये नहीं था कि हम यहाँ पे पैसा कमाएँ, उसका पर्पस क्या था कि हम अपने सोसाइटी को चेंज करें। अगर इस पे भी सरकार टैक्स लगाने लग जाए तो ये तो बोला जाएगा गलत हो रहा है हमारे साथ। तो गवर्नमेंट ने बोला हम कुछ ऐसे एक्टिविटी जो कि जेन्युइनली आप करना मजबूरी हो जाता है, ऐसे एक्टिविटी अगर आप करते हो, जैसे कि आपने 10 लाख रुपए कमाया और कहीं भी 10 लाख रुपए का घर ले लिया, तो हम क्या करेंगे, आपसे income tax नहीं लेने वाले, हम यहाँ से माइनस कर देंगे 10 लाख रुपए और आपका टैक्सेबल इनकम क्या कर देंगे, जीरो कर देंगे, या 2 लाख रुपए कमाया तो 2 लाख जीरो कर देंगे। तो सर ऐसा कौन कौन से एक्टिविटी है जो हमें माइनस करने दिया जाएगा, वो पूरा का पूरा एक्टिविटी सेक्शन 54 की सीरीज में बोला गया है। सर 54 की सीरीज का मतलब सर 54, 54B, 54D, 54EC, 54EE, 54F, 54G, GA, GB, और इसके बाद भी 54 डबल डबल ई आ गया ना, हाँ ठीक है, जी ए जी बी, इतने सारे सर, ये इतने सारे सेक्शन क्या है? जैसे फॉर एग्जांपल 54 में बोला गया भैया घर बेचो और खरीदो तब हम बताएँगे कैसे आपको बेनिफिट मिलेगा। 54 बी में बोला गया अगर आप एग्रीकल्चर काम कर रहे हो, खेती वगैरह कर रहे हो तो उसके लिए। 54 उसके बाद बी के बाद बोला गया 54 डी के अंदर फैक्ट्री वगैरह कोई बेचो तो हर किसी को, इसको पूरा डिटेल में पढ़ेंगे। सर इस वाले सेक्शन से, इन सेक्शन से तय है, पक्का है कि इसमें से कोई भी एक सेक्शन 6 नंबर का आएगा पेपर में, फिक्स्ड है कि आएगा थ्योरी। तो मैं इस पूरे थ्योरी को करवाऊँगा, ऐसा नहीं, और जब आप इसे पढ़ लोगे कोई जरूरत नहीं पड़ेगी आपको याद करने का, आपको पूरा समझ में आ जाएगा कि सर क्या होता है, ठीक है ना, बहुत सिंपल तरीके से है ये। तो यानी सर यहाँ तक पहले बात समझ में आया, क्या कहता है कि capital gain हम किस पे लेंगे, कोई भी एसेट्स जब ट्रांसफर करोगे, कौन सा एसेट ट्रांसफर करना है, कैपिटल एसेट ट्रांसफर करोगे और उससे जब प्रॉफिट होगा, लेकिन प्रॉफिट होने के बाद सीधा हम capital gain नहीं ले लेंगे, उसमें से पहले आपको कुछ चीजें माइनस करने के लिए देंगे, और वो कौन सी चीजें होगी जो लिखा हुआ है सेक्शन 54 वाले सीरीज के अंदर, फिर जो बचेगा उसके ऊपर हम आपसे क्या वसूलेंगे, टैक्स लेंगे। यानी सर हमें 54 भी समझना पड़ेगा, कैपिटल एसेट्स क्या है वो भी समझना पड़ेगा, ट्रांसफर क्या है वो भी समझना पड़ेगा। इसके बाद कहता है द फॉलोइंग एसेंशियल कंडीशन, वही कंडीशन जो मैंने ऊपर मार्क कर दिया ये अलग से लिखा, देयर मस्ट बी कंडीशन होना चाहिए, capital assets must be transfer होना चाहिए, there must be profit and gain which taken capital gain और such capital gain should be not exempted under the, ऐसा capital gain एग्जेम्प्टेड नहीं होना चाहिए तब टैक्सेबल होगा। तो सीधी सी बात है सर, capital gain लगाने के लिए क्या कंडीशन है, एसेट्स होना चाहिए, वो भी कौन सा, कैपिटल एसेट्स, उस एसेट्स को बेचना भी जरूरी है, यानी ट्रांसफर भी करना जरूरी है, और वहाँ से क्या होना चाहिए सर, प्रॉफिट भी होना चाहिए। जब ये सारी कंडीशन को फुलफिल किया जाएगा तभी आपका capital gain under the head taxable लिया जाएगा, ठीक है।
आ, बच्चों का हैंड रेज आ रहा है, अभी मैं किसी का भी हैंड रेज नहीं लूँगा, मैं लास्ट में ऑप्शन दूँगा। पहले मुझे अपना जो भी जिसका भी आ रहा है क्वेरी डाउट, तो पहले आप कमेंट में लिख दीजिए, मैं देख के उसी के साथ साथ जवाब देता रहूँगा। अभी टाइम नहीं है कि मैं हैंड रेज लूँ, क्योंकि मुझे कुछ डेफिनेशन और कुछ इसको एक्सप्लेन भी करना है। ठीक है, क्लियर है यहाँ तक? पहले ये डेफिनेशन देख लीजिए, समझ में आ गया? सेक्शन 45 देख लीजिए, क्लियर है? यहाँ पे मोटी मोटी देखा जाए, इस, इसको निकालू ना अगर निचोड़ के मैं, तो इसके अंदर बात समझ में आता है सर, एसेट्स को बेचिए, प्रॉफिट होगा तो टैक्स दे दीजिए, बात खत्म है, है ना। एसेट्स को बेचो और प्रॉफिट हुआ तो टैक्स दे देना। लेकिन बहुत लोग एसेट्स को समझ नहीं पाते, तो उसके लिए सबसे पहले हम क्या समझेंगे sir, what is the capital assets, पहले ये समझ लेंगे हम। उसके बाद फिर हम समझेंगे कि भैया ट्रांसफर क्या होता है, ठीक है। उसके बाद फिर हम capital gain कैसे निकाला जाएगा वो देख लेंगे। सर डी पॉइंट, हाँ जी हाँ जी मुझे पता है वॉइस नहीं आ रही है, मैंने वॉइस म्यूट किया था, पहले आप पढ़ लीजिए। बच्चा कहता है सर डी बता दीजिए, डी पॉइंट क्या है, और डी समझ में नहीं आ रहा था, डी बता दीजिए। तो डी पॉइंट क्या कहता है, पहले डी कहता है सच capital gain, यानी जो भी capital gain होगा शुड बी नॉट एग्जेम्प्टेड। ऐसा ना हो कि ऐसा capital gain हो जो कि एग्जेम्प्टेड इनकम से हो। जैसे बोला गया गाँव के अंदर अगर खेती करते हो वो जमीन है, अगर गाँव की खेती वाली जमीन को आप खरीद बेच करते हो और वहाँ से मुनाफा कमाओगे तो capital gain पार्ट नहीं माना जाएगा। लेकिन शहर के अंदर अगर खेती होता है तो वहाँ का बेच खरीद करोगे तो वहाँ पे capital gain माना जाएगा। तो यही कहता है सर, ऐसा एसेट्स को बेचने के बाद पैसा कमा लिया जो टैक्सेबल लगाता ही नहीं है सरकार, तो उसके ऊपर capital gain नहीं लगेगा, be exempted under the 54 section, not taxable. ठीक है सर, हम क्या क्या सीखेंगे इसके अंदर? नंबर वन, हम सबसे पहले समझेंगे what is the capital asset. दूसरे नंबर पे समझेंगे सर एसेट समझ तो गए, लेकिन कितने टाइप के हैं ये, टाइप ऑफ कैपिटल एसेट। तो चलिए कैपिटल एसेट्स के बारे में डेफिनेशन में क्या कहा गया, हम सिंपल सा पहले मैं पढ़ देता हूं, मैं समझा देता हूं कुछ चीजें क्या कैपिटल एसेट्स है और क्या नहीं है। लॉ कहता है सर, अगर हम बताएं कैपिटल एसेट्स को, तो सर लॉ क्या कहता है कैपिटल एसेट्स के बारे में कि any kind of, any kind of assets, sir मतलब एनी काइंड ऑफ एसेट्स मतलब whether connected to the business और not, whether connected to the business और नॉट। एक तो ये सिंपल सी बात वर्ड है, मैं ये सारी चीजें आपको लिखा हुआ दे दूंगा, लिखने की जरूरत नहीं है। तो सबसे पहले क्या कहता है कि सर कैपिटल एसेट्स वो है किसी भी तरीके के एसेट्स, किसी भी तरीके का एसेट्स, और इनफैक्ट एसेट्स की जगह पे लॉ मेकर ने जो कानून बना रहे थे तो उन्होंने वर्ड यूज कर लिया एसेट्स की जगह पे क्या वर्ड यूज कर लिया उन्होंने, बोला कोई भी प्रॉपर्टी हो, एनी काइंड ऑफ प्रॉपर्टी, चाहे वो बिजनेस के लिए इस्तेमाल हो रहा हो चाहे बिजनेस के लिए इस्तेमाल ना हो रहा हो, उसे कैपिटल एसेट्स बोलेंगे। लेकिन इस डेफिनेशन को बोलने के बाद तो कुछ बचता ही नहीं है। बोला रुक जाओ अभी थोड़ा और एक्सप्लेन करते हैं। अब आपके दिमाग में आ रहा होगा सर कैपिटल एसेट्स दो तरीके के होंगे। सर कौन से कैपिटल एसेट्स? लॉ मेकर ने जब ये लॉ लिखा जा रहा था तो उन्होंने बोला था, आप ध्यान थोड़ा सा मैं और क्लियरिटी कर दूं कि हम ना कैपिटल एसेट्स को दो तरीके का मान लेंगे। सर कौन सा सर कैपिटल एसेट्स? यहां पे बोला गया दो तरीके का होगा, लॉन्ग टर्म शॉर्ट टर्म नहीं। बोला एक ऐसा कैपिटल एसेट्स जिसको उठा के एक जगह से दूसरे जगह ले जाया जा सकता है, जैसे ये मोबाइल फोन मैं ले जाऊंगा, और एक ऐसा एसेट्स हो सकता है जिसको एक जगह से दूसरे जगह पे ले जाया, एक हो गया, उसको बोलते हैं जो एक जगह से दूसरे जगह ले जाया जाता है ना, उसको बोलते हैं मूवेबल एसेट्स, और जो एक जगह से दूसरे जगह ले जाना लाना पॉसिबल नहीं है जिसे बोलते हैं इमूवेबल एसेट्स, जैसे कि लैंड एंड बिल्डिंग। ठीक है ना। तो बोला गया कि भैया कैपिटल एसेट्स दो हैं, एक तो मूवेबल है, एक है हमारा इमूवेबल।
बोला भैया मूवेबल एसेट्स जो है ना, इसके अंदर समस्या है, मूवेबल एसेट्स की समस्या है। इमूवेबल एसेट्स तो कोई भी हो, कोई भी इमूवेबल एसेट्स हो, कोई भी एनी, यानी सर अगर मैं सच्चाई बताऊं ना तो एक ही एसेट्स बचता है, इमूवेबल लैंड एंड बिल्डिंग। तो चाहे कोई भी बिजनेस से कनेक्टेड हो चाहे ना कनेक्टेड हो, कोई भी हो, एनी इमूवेबल एसेट्स हो, सर ये तो आपका capital gain लगेगा, इसके ऊपर तो capital gain लगेगा, पहली कंडीशन। अब इमूवेबल के अंदर बोला भैया मैं तो अपने शर्ट को भी एसेट्स मानता हूं, तो क्या मैं शर्ट्स अगर बेच देता हूं तो क्या इसके ऊपर भी capital gain लगेगा? मैं अपने वॉच को भी मान रहा हूं, अपने फोन को भी मान रहा हूं, मतलब मैं बहुत सारी चीजों को अगर मैं बोलता है कि चाहे बिजनेस से कनेक्टेड हो चाहे ना कनेक्टेड हो, तो मैं वो बातें बता रहा हूं जो मेरे बिजनेस से कनेक्टेड नहीं है। पता चला मैंने शर्ट को बेच दिया और capital gain निकालने बैठ गया मैं, तो ये चीज पॉसिबल नहीं है। तो बोला गया भैया इमूवेबल के अंदर अब दो बातें होंगी, एक होगा जो कि बिजनेस के अंदर यूज हो रहा होगा, बिजनेस से रिलेटेड होगा, ठीक है ना, एक होगा जो बिजनेस, तो बोला भैया बिजनेस से जो रिलेटेड होगा, बोला गया एक होगा जो किससे रिलेटेड होगा, तो बोला गया बिजनेस से रिलेटेड कोई भी हो movable assets, any kind of movable assets जो कि बिजनेस से रिलेटेड है सर, उसके ऊपर capital gain लगेगा। लेकिन अगर कोई भी पर्सनल है, अगर पर्सनल है तो उसके ऊपर capital gain क्या होना चाहिए, नहीं लगेगा capital gain. जब ये बोला गया ना capital gain नहीं लगा, तो देखा गया लोग बागों ने गोल्ड हजार रुपए तोला का लेके अब पचास हजार रुपए तोले में बेचना चालू कर रहे थे। गोल्ड तो बहुत जल्दी अप्रिशिएट भी हो जाता है, दो तीन साल में कम से कम बढ़ जाता है। तो और गोल्ड मूवेबल है इमूवेबल है? मूवेबल है। मैंने बोला भैया मैंने चेन पहन रखी है या मेरे पास रिंग है सोने की या डायमंड की, मैंने इसको बेच दिया है। लॉ आप कहते हो कि सर पर्सनल एसेट्स अगर मूवेबल होगा तो capital gain नहीं लेंगे, यही कह रहा था लॉ, लेकिन मैंने तो गोल्ड बेचा है, तो लॉ को सोचना पड़ गया इस बात पे, यार इस पे तो ये पैसे कमा रहा है और ये डेली रूटीन का भी नहीं है। तो बोला इसके अंदर अब एक्सेप्शन डालेंगे हम, आपने बेच लिया, मैंने बोला कोई भी आपका पर्सनल एसेट्स है उसके ऊपर हम capital gain नहीं लेंगे एक्सेप्ट अगर ये पर्सनल एसेट्स है और मूवेबल भी है तो हम आपसे capital gain कैलकुलेट करेंगे, दैट इज ए, इसे हम कैपिटल एसेट्स मानेंगे। जैसे बोला गया गोल्ड, ज्वेलरी, कोई भी बोल सकते हो। साथ के साथ बोला गया आपका कोई ऐसी महँगी चीज है जैसे पेंटिंग, पेंटिंग क्या होता है, पेंटिंग बहुत लोगों की बहुत महँगी महँगी बिक जाती है, तो पेंटिंग को रखा गया, आर्ट रखा गया, ड्राइंग रखा गया, तो आर्कियोलॉजिकल कलेक्शन जो कि बहुत पुरानी पुरानी चीजें आपने रखा है वो बहुत महँगी बिक जाती है। तो उन चीजों को बोला गया सर वो पर्सनल में अगर ऐसा कुछ हुआ ना तो वो उस पर हम क्या करेंगे, आपसे टैक्सेबल ले लेंगे।
इसके बाद कैपिटल एसेट्स शेयर्स को बोला गया कि जितने भी शेयर्स है वो भी हमारा कैपिटल एसेट्स की बात है। अभी हम मोटी मोटी बातें करते हैं, इन सभी को मैं दिखाऊंगा। सर कैपिटल एसेट्स कौन सा होता है? हर एक तरीके का प्रॉपर्टी, कोई भी प्रॉपर्टी हो कैपिटल एसेट्स होता है, चाहे वो बिजनेस के लिए यूज हो रहा हो। और ज्यादा एक्सप्लेन करने के लिए क्या करा सर, ये दो तरीके का हो सकता है, या मूवेबल या इमूवेबल है तो सोचना ही नहीं है भैया कैपिटल एसेट्स है, भैया तो घर बना अपने लिए यूज कर रहा है चाहे कंपनी के लिए यूज कर रहा है। मूवेबल है तो अगर कंपनी के लिए यूज हो रहा है, बिजनेस के लिए यूज हो रहा है, तब तो सर वो कैपिटल एसेट्स है, लेकिन पर्सनल के लिए है तो कैपिटल एसेट्स। लेकिन सर कुछ एक्सेप्शन केस है कि उसके अंदर कैपिटल एसेट्स माना जाएगा। यानी अब देखो डबल एक्सेप्शन लग रहा है, जब लॉ को हम पढ़ते हैं ना तो कंफ्यूजन हो जाती है। पहले बोला गया सारा का सारा प्रॉपर्टी जो है वो कैपिटल एसेट्स है, बोला गया अब कुछ डिटेल इसमें से इसको हम कैपिटल एसेट्स नहीं बोलेंगे, ये एक्सेप्शन है। उसके बाद बोला गया इस एक्सेप्शन के भी एक्सेप्शन है कि इसको कैपिटल एसेट्स बोल दिया जाएगा। तो बड़ी सिंपल सी चीज है, कैपिटल एसेट्स को हम ध्यान से देखें तो कैपिटल एसेट्स क्या किसे बोला जाएगा, तो फटाफट देखिए कुछ ये चार्ट है जहां पे दो चौदह, सेक्शन दो चौदह ये हमें डिफाइन करता है sir what is the capital assets. आप सभी के टेन ईयर में ये चार्ट ऑलरेडी इनकॉर्पोरेटेड है। सेक्शन टू सबसेक्शन फोर्टीन में डिफाइन है कैपिटल एसेट्स किसे बोला जाएगा। कहता है कैपिटल एसेट्स, देखो जो डेफिनेशन लॉ में मैंने एज इट इज लिखा है इसके अंदर मैंने कोई बदलाव करने की कोशिश नहीं करी, बस इसको थोड़ा सा इजी करने की कोशिश करी कि आपको समझ में आ जाए। क्या कहता है सर? कहता है कैपिटल एसेट्स वो एसेट्स है means property any kind of held for assessee whether to connected और हिज बिजनेस और प्रोफेशन और नॉट। मैं वही बातें इतनी देर से बोले जा रहा हूं, बोले जा रहा हूं, तो मैंने सोचा चार्ट दिखाने से पहले आपको पहले बातें समझा देता हूं, तो फिर ये सब क्या रह जाएगा समझ में आने लगेगा। ठीक है, हाँ टेंजिबल इंटेंजिबल भी बच्चे बोल रहे हैं तो वो सारी चीजें कवर्ड हो जाएगी। अब देख लीजिए, कहता है कि the term assets include all kind of property whether movable और टेंजिबल, इंटेंजिबल, फिक्स या सर्कुलेटिंग। फिक्स सर्कुलेटिंग का मतलब है जो एक जगह से दूसरे जगह जा सकता है, जैसे डिबेंचर और शेयर्स, उसे सर्कुलेटिंग शेयर बोलते हैं हम, सर्कुलेटिंग एसेट्स बोलते हैं। जैसे ले भाई मेरा शेयर तू ले ले, है तो एसेट्स, शेयर दे दिया तो सर्कुलेटिंग में आ जाता है। ठीक है, यानी सर यहाँ पे सर्कुलेटिंग से रिलेटेड है कि यहाँ पे शेयर वगैरह भी काउंट हो जाता है, वैसे सिक्योरिटी बोलते हैं तो वो काउंट हो गया। तो पहले इस डेफिनेशन को देखिए कि बोला गया कि भैया any kind of property held by the assessee, held का मतलब जो एसएससी के पास है, चाहे उसके बिजनेस से कनेक्टेड है चाहे उसके बिजनेस से कनेक्टेड, उसे हम क्या बोलेंगे, कैपिटल एसेट्स बोलेंगे। और कैपिटल एसेट्स के अंदर इंक्लूड होता है चाहे वो मूवेबल हो चाहे वो इमूवेबल हो, चाहे टेंजिबल हो चाहे इंटेंजिबल हो, चाहे सर्कुलेटिंग हो। अब इसको डिफाइन करने के लिए बोला गया सर इमूवेबल क्या होता है, all type of movable property, कोई भी हो, All type of movable property whether for the business और पर्सनल, जैसे कि house, factory, land, godown. Sir इसके ऊपर कैपिटल, ये कैपिटल एसेट है। ये क्या है सर, समझ में आए? ये क्या है हमारा? तो यही मैं पीछे भी बता रहा था, कोई भी हमारा इमूवेबल है तो कैपिटल एसेट्स है, चाहे बिजनेस के लिए हो चाहे पर्सनल हो। अब आ जाते हैं दूसरे एस्पेक्ट में, कौन सा? मूवेबल। मूवेबल की बात करें तो एक तो होगा किस पर्पस के लिए और एक होगा क्या कहा गया बिजनेस पर्पस में any kind of movable assets, किसी भी तरीके का movable assets part of capital assets. जैसे अगर आप बिजनेस के अंदर, बिजनेस के अंदर अगर कोई भी मूवेबल एसेट्स हुआ तो उसे हम मान लेंगे। जैसे बिजनेस के अंदर अगर उन्होंने लैपटॉप बेच दिया ना अपना, जैसे बिजनेस में लैपटॉप पुराना हो जाता है, उन्होंने बेचा तो वहां capital gain कैलकुलेट होगा। लेकिन आप अपना पर्सनल लैपटॉप बेचेंगे तो कैलकुलेट नहीं होगा। उन्होंने अपना एसी उठा के बेच दिया तो capital gain लगेगा, पर्सनल बेच दिया तो नहीं लगेगा। उन्होंने कार बेच दिया तो लगेगा, आप बेचोगे तो, तो बोला गया भाई जो बिजनेस से कनेक्टेड है वो तो कैपिटल एसेट है, जैसे air condition, laptop, car, machinery, तो that is क्या है हमारा ये कैपिटल एसेट। लेकिन अगर पर्सनल हुआ तो all type of movable assets are not part of capital assets. Law ने कह दिया भैया पर्सनल एसेट्स अगर मूवेबल है तो कैपिटल एसेट्स नहीं मानेंगे, एक्सेप्ट इन चीजों को छोड़ करके। क्या क्या सर? ज्वेलरी। ज्वेलरी में क्या आ जाता है? सारे के सारे आभूषण आ जाते हैं आपके, चाहे डायमंड का हो, चाहे सिल्वर का हो, चाहे आपका गोल्ड का हो, सारा आ जाएगा ज्वेलरी के अंदर, ठीक है। इसके बाद बोला गया ज्वेलरी के बाद सर ड्राइंग, आपके पेंटिंग्स, ड्राइंग आपके मूवेबल एसेट्स है, वो पर्सनल है लेकिन आपने उसे बेच दिया। जैसे कि मैं पेंटर की बात करूं तो कुछ बहुत बड़े ऐसे पेंटर हैं, पेंटिंग समझ में आए चाहे नहीं आए, उनकी पेंटिंग महंगी बिक जाती है उनके नाम पे, ठीक है। तो वो स्कल्पचर क्या होते हैं, जैसे स्कल्पचर का मतलब होता है बहुत पुरानी चीजें, ये बेसिकली क्या होता है, जैसे मान लो किसी के पास डायनासोर का कुछ मान लेते हैं स्कल्पचर, मतलब उसका कोई कंकाल वगैरह मिल जाता है कि ये जेन्युइन डायनासोर का है, तो वो करोड़ों अरबों में बेच सकते हो आप, क्योंकि बहुत सारे लोगों को शौक होता है। जैसे मैं बात करूं तो विजय माल्या जो थे, थोड़े शौकीन किस्म के इंसान थे वो, तो उन्होंने क्या करा था कि एक तलवार, टीपू सुल्तान की तलवार थी, वो 6000 करोड़ रुपए में खरीदा था उन्होंने। 6000 करोड़ का टीपू सुल्तान की तलवार, 6000 करोड़ या बहुत एक्सपेंसिव 700 करोड़ या 600 करोड़, एग्जैक्ट नहीं है, खरीदा था। आप गूगल करके देखोगे तो पता चल जाएगा। तो वो देखा कि लेके आ गए उसको, ठीक है ना, इंग्लैंड से उन्होंने खरीदा था। तो ऐसे स्कल्पचर का मतलब होता है ढांचे, कंकाल वगैरह जिसे हम बोलते हैं, वो चीजें।
आपका ऐसे आर्कियोलॉजिकल कलेक्शन, पुरानी चीजें जो आपके पास पड़े हुए हैं वो आ, पुरानी चीजें आर्कियोलॉजिकल कलेक्शन में क्या होता है, नोट। आप देखोगे ना लाल किले पे जाओ और बोलो कि दस पैसे कितने का मिलेगा, वो बोलेगा भैया सौ रुपए का देंगे दस पैसा, क्योंकि दस पैसे आपने देखे नहीं है। और आप कुछ लोगों को आदत होती है कि उस दस पैसे को संभाल के रखेंगे कि ये दस पैसा है। आपने एक पैसा दो पैसा भी नहीं देखा होगा, लेकिन क्या ये एक पैसा दो पैसा दस पैसा था? कुछ बच्चों को तो लगेगा पता नहीं कब की बात कर रहे हैं, ये एग्जिस्टेंस में था। आप गूगल है तो पिक्चर वगैरह तो देख सकते हो। यहाँ नियर बाय बोलूँ तो लाल किले में जाइए, लाल किले पे बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो पुराने करेंसी को लेके बैठे हुए हैं और उसको करते हैं। आप वहाँ पे जाइए, पाँच सौ रुपये का जो नोटबंदी में हो गया था ना बंद, वो आपको पाँच सौ रुपये में नहीं मिलेगा, वो शायद हज़ार या बारह सौ रुपये में बिक रहा होगा। तो जिन्होंने उस टाइम पे फेंक दिया वो तो बेवकूफ़ थे, अब उसकी कीमत क्या हो गई है, बढ़ गई है। तो वो क्या है, आर्कियोलॉजिकल कलेक्शन। बिल्कुल आप जाइए बोलिए पुराने नोट्स चाहिए मुझे, वो मिलेगा आपको पाँच सौ रुपये का, लेकिन पाँच सौ में वो महँगा मिलेगा अब आपको। हाँ वो होता है, आपके पास कई बार गवर्नमेंट भी निकालते हैं कि इस सीरीज के नोट किसी के पास है तो उसे इतने पैसे दिए जाएँगे। गवर्नमेंट भी कहते हैं कि ये सीरीज वाले नोट लिया तो वो हो जाएगा, तो उस पर नहीं जाते। बस हमारा मेन है आर्कियोलॉजिकल कलेक्शन, पुरानी चीजें। जैसे पांच रुपए का जैसे कॉइन है, मेरे पास भी है पांच रुपए का, पहले अभी तो इतना सा कॉइन होता है, पहले इतना बड़ा कॉइन हुआ करता था, पांच रुपए का बड़ा कॉइन होता था, ठीक है। हाँ तो वो महँगा बिकेगा अभी। एनी पेंटिंग, सर पेंटिंग और ड्राइंग में क्या फर्क है? पेंटिंग ब्रश से बनाया जाता है, ड्राइंग पेंसिल से बनाया जाता है। एनी वर्क आर्ट, आपका कोई हैंडक्राफ्ट आर्ट हो, आपने कोई बुनाई वगैरह किया हो, इस तरीके का कोई आपका हैंडक्राफ्ट से आर्ट हो तो वो, तो बोला गया ये जो हम आपको बता रहे हैं ना A B C D E F तक, यानी छह बातें, ये छह बातें पर्सनल हुआ तब भी कैपिटल एसेट्स के कैटेगरी में माना जाएगा, बाकी कुछ भी है वो नहीं है, बस ये छह बातें ही रखा। तो यानी बताओ पर्सनल कार क्या आएगा? नहीं आएगा। लेकिन एंटिक कार हुआ तो आ जाएगा ना। एंटिक का मतलब क्या हो गया कि पहले के टाइम पे यूनिक रखा हुआ है, कुछ लोगों को शौक होता है कि इस तरीके का, तो वो आ जाएगा क्योंकि वो महँगा बेचेगा उसे ले जाके। तो ऐसे यहाँ पे रखा गया। अब आगे कहता है note, capital assets do not include stock in trade. Capital assets में स्टॉक इन ट्रेड नहीं माना जाएगा, यानी जैसे कि मान लो एक प्रॉपर्टी डीलर है, वो भी तो मकान खरीद और बेच रहा है, लेकिन प्रॉपर्टी डीलर के लिए वो मकान एक स्टॉक के तरीके से है, वो दस मकान डेली खरीदता है, दस मकान डेली बेच देता है, उसका काम ही ये है। तो अगर कोई अपने व्यापार में स्टॉक के तरीके से किसी भी तरीके का एसेट्स यूज कर रहा हो, वो कैपिटल एसेट्स नहीं होगा। अब सुनार की बात कर लेते हैं, गोल्ड स्मिथ की बात कर लो, जितने भी ज्वेलरी शॉप वाले हैं वो तो डेली पांच किलो सोना खरीदते हैं, पांच किलो बेच रहे हैं, लेकिन वो उसका क्या है, बिजनेस, और वो गोल्ड उसके लिए क्या है, स्टॉक है, लेकिन आपके लिए क्या है, कैपिटल एसेट्स है, ठीक है ना। तो यहाँ पे क्या कहा गया कि एनी स्टॉक आपका रूरल रूरल एग्रीकल्चर लैंड, जो गाँव के ग्रामीण के जो जमीन है उसको माना जाएगा आपका कौन सा सर, इसे भी कैपिटल एसेट्स कैटेगरी में नहीं माना जाएगा। क्या कहता है, capital asset does not include, ये तो कैपिटल एसेट्स है ही नहीं सर, ये सारी बातें हैं। लेकिन आप कहोगे सर गोल्ड, गोल्ड यहाँ पे आ जाएगा, बिजनेस पर्पस के लिए है, करंट एसेट्स है, स्टॉक है, तो नहीं, पहले ही मना कर दिया गया कि इनको भी आप कैपिटल एसेट्स नहीं मानेंगे, चाहे आपका हो 6% गोल्ड बॉन्ड। गवर्नमेंट क्या करता है, गोल्ड बॉन्ड का मतलब है गवर्नमेंट बहुत टाइम पे कुछ ऐसे ऐसे एसेट्स निकालती है जिसके ऊपर गवर्नमेंट कहती है ये टैक्स फ्री है, इसमें पैसा लगाइए वो टैक्स फ्री है। तो उसमें से हमारा जो 1977 में इशू किया गया था 6.5% गोल्ड बॉन्ड, वो भी आपका टैक्स फ्री है। 7% 1980 में किया गया था, नेशनल डिफेंस बॉन्ड भी किया गया था 1980 में, स्पेशल बियरर बॉन्ड 1991 में किया गया था, गोल्ड डिपॉजिट आपका या गोल्ड डिपॉजिट स्कीम 1999 में कुछ बॉन्ड निकाले गए थे गवर्नमेंट के द्वारा इन जगह पे। तो वो सर बड़ी बेसिक सी बात है, बड़ी सिंपल सी बात है। अगर छोटी सी बात बोलूं तो जो मैं पहले बातें बता रहा था वो सारे के सारे यही चीजें लिखी हुई है कि सर कैपिटल एसेट्स वो है जो कि आपका मूवेबल हो चाहे इमूवेबल। मूवेबल में बस आपको ध्यान रखना है, पर्सनल में छह बातें तो कैपिटल एसेट्स हो जाएगी, बाकी कोई भी कैपिटल एसेट्स नहीं होगी। और बिजनेस से कनेक्टेड में ध्यान रखना है कि स्टॉक वगैरह ना हो, एग्रीकल्चर लैंड ना हो और ये बॉन्ड ना हो, इनको हमने कैपिटल एसेट्स की कैटेगरी से क्या कर रखा है, बाहर करा हुआ है। तो ये ओवरऑल डेफिनेशन किसका है सर हमारा, कैपिटल एसेट्स का। इसी डेफिनेशन को बुक के अंदर ना पूरा एक ऐसा लिखा हुआ है, पूरा एक पैराग्राफ फॉर्मेट के अंदर, उसी को मैंने क्या करा, पैराग्राफ फॉर्मेट को तोड़ तोड़ के चार्ट बना दिया सो that आपको पूरी पिक्चर क्लियर हो। बाकी जब प्रैक्टिकल क्वेश्चन करेंगे तो वहां पे कैपिटल एसेट्स का कोई लेना देना नहीं रहेगा। आपको ऐसा नहीं देखना कि भैया ये कौन सा घर है, वो बोलेगा एक ल-, जमीन खरीदा, एक मकान था बेचा खरीदा, तो प्रैक्टिकल क्वेश्चन में इसका इतना इंपैक्ट नहीं आएगा। लेकिन हाँ थ्योरी पूछा जा सकता है, what do you mean by the capital assets, capital assets क्या होता है ये बता दीजिए, तो वहां पे पूछा जा सकता है। सर अगला पॉइंट पढ़ेंगे हम, क्या पढ़ेंगे हम कि सर कैपिटल एसेट्स तो हो ही गया, पहले यहां तक बताइए हर किसी को क्लियर है कैपिटल एसेट्स? हर किसी बच्चे को क्लियर है कैपिटल एसेट्स? किसी को डाउट है तो अब एक बार पूछ लीजिए। नोटिंग के लिए देखिए 10 ईयर के अंदर मैंने चार्ट।